हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का अपने चैनल T10 study पर। आज से हम लोग 9th class का बायोलॉजी स्टार्ट करने वाले हैं। ठीक है, मैं 3 चैप्टर का मैंने PDF बना रखा है और उसमें सारे क्वेश्चन MCQ है लगभग 175। ठीक है, ये आप लोगों के रिस्पॉन्स के ऊपर डिपेंड करेगा कि मैं आगे वीडियो लाऊंगा या नहीं। मैं 3 चैप्टर का मैंने PDF बना रखा है, ये रेगुलर वे में आपके सामने आता रहेगा और 3 चैप्टर तक यदि वीडियो का रिस्पॉन्स बेहतर रहा तो मैं आगे भी यह वीडियो को कंटिन्यू करूंगा। ठीक है, तो आज के चैप्टर में हम लोग बायोलॉजी का फर्स्ट चैप्टर पढ़ने वाले हैं जो कि रिलेट करता है सेल चैप्टर से। ठीक है, तो सेल चैप्टर से रिलेटेड जितने भी पॉइंट होंगे सारा अब हम लोग पार्ट बाय पार्ट डिस्कस करेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। चलिए फर्स्ट क्वेश्चन हम लोग देखते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन है, कोशिका का खोज किसने किया? ठीक है, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? रॉबर्ट हुक ने किया था कोशिका का खोज। ठीक है, अब देखिए ऐसे कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट भी हम लोग देख लेते हैं। कोशिका का खोज रॉबर्ट हुक ने कब किया था? तो 1665 ईस्वी में किया था। कब किया था? 1665 ईस्वी में कोशिका का खोज जो है रॉबर्ट हुक ने किया था। लेकिन रॉबर्ट हुक के द्वारा जो ये खोजा गया सेल था यह था नॉन लिविंग। क्या था? नॉन लिविंग था, यानी कि निर्जीव था। ठीक है, तो रॉबर्ट हुक ने किस प्रकार की कोशिका का खोज किया था 1665 ईस्वी में? तो निर्जीव कोशिका का खोज, और सबसे पहले निर्जीव कोशिका का ही खोज किया गया था। किसके माध्यम से? रॉबर्ट हुक के माध्यम से। किस ईस्वी में? तो 1665 ईस्वी में। ठीक है, अब पूछा जाता है कि जब भाई नॉन लिविंग कोशिका का खोज रॉबर्ट हुक ने किया तो फिर लिविंग कोशिका का खोज किसने किया, यानी कि सजीव कोशिका का खोज किसने किया? तो याद रखिएगा सजीव कोशिका का खोज किया था ल्यूवेन हॉक ने। किसने किया था? मैं यहाँ पर लिख दे रहा हूँ, ल्यूवेन हॉक ने किया था सजीव कोशिका का खोज। ठीक है, तो ये भी पॉइंट आप याद रखेंगे। ठीक है, अगर मैं बात करूँ कोशिका का, तो कोशिका क्या है? कोशिका हमारे शरीर की क्रियात्मक, संरचनात्मक और आधारभूत इकाई है। क्या है? क्रियात्मक, आधारभूत एवं संरचनात्मक इकाई है। इसका मतलब क्या होता है? तो देखिए इसका मतलब ये होता है कि हमारा जो शरीर बना है वह किससे बना है? कोशिका से बना है। ठीक है, हम जो भी फंक्शन करते हैं, हमारे शरीर के अंग जो भी काम करते हैं वो सारा किसके कारण संपन्न हो पाता है? कोशिका के कारण संपन्न हो पाता है। हमारे शरीर का जो एक स्ट्रक्चर तैयार होता है वो किसके माध्यम से होता है? कोशिका के माध्यम से होता है। यानी हम कह लें कि हम हैं किसके कारण? कोशिका के कारण। यानी कोशिका के कारण ही सभी जीवों का वजूद है। ठीक है, तो ये पॉइंट याद रखेंगे।
अगला प्रश्न है, मानव शरीर की सबसे लंबी कोशिका कौन है? ठीक है, तो ऑप्शन आपके सामने है, आप इसका आंसर खुद से भी लगा सकते हैं। तो मानव शरीर की जो सबसे लंबी कोशिका है वह कौन सी है? तो सबसे लंबी कोशिका हो जाएगी तंत्रिका कोशिका। तंत्रिका कोशिका जो है यह मानव शरीर की सबसे लंबी कोशिका है। ठीक है, और सबसे छोटी कोशिका की बात करेंगे तो आरबीसी हो जाएगा सबसे छोटी कोशिका। ठीक है, अब देखिए जब सबसे लंबी और छोटी की बात आ गई तो हम लोग ओवरऑल बात कर लेते हैं। सबसे लंबी कोशिका अगर हम ओवरऑल बात करें तो सबसे लंबी कोशिका होती है शुतुरमुर्ग के अंडे की कोशिका। किसकी? तो शुतुरमुर्ग की जो अंडे की कोशिका होती है, ठीक है, उसका क्या होता है, वह सबसे लंबा कोशिका है। ठीक है, ओवरऑल अगर हम बात करें तो। और सबसे छोटा कोशिका की बात करें ओवरऑल तो वो होता है माइकोप्लाज्मा। किसका? माइकोप्लाज्मा का। यानी कह लें दुनिया में सबसे बड़ी कोशिका तो शुतुरमुर्ग के अंडे की कोशिका, और सबसे छोटी कोशिका तो माइकोप्लाज्मा। ओके, और यदि मानव शरीर की सबसे लंबी कोशिका तो तंत्रिका कोशिका, और सबसे छोटी तो आरबीसी। एक चीज़ गौर कीजिएगा, क्वेश्चन में कह रहा है लंबी कोशिका, ह्यूमन बॉडी का सबसे लॉन्गेस्ट सेल कौन सा है? तो सबसे लॉन्गेस्ट सेल हो जाएगा तंत्रिका कोशिका, नर्व सेल। लेकिन जब लार्जेस्ट सेल की बात करता है यानी कि सबसे बड़े सेल की बात करता है तो याद रखिएगा वो क्या हो जाएगा, अंडाशय। तो ये कन्फ्यूज़न टाइप का क्वेश्चन एग्जामिनेशन में पूछा जाता है। ठीक है, तो ये पॉइंट याद रखिएगा। क्या याद रखना है? अगर क्वेश्चन में पूछता है लंबी कोशिका तो लंबी कोशिका याद रखना है, कौन हो जाएगा, तंत्रिका। और यदि बड़ी कोशिका की बात करता है तो अंडाशय। ठीक है, और ये भी याद रखिएगा अंडाशय किसमें पाया जाता है, फीमेल में पाया जाता है। तो क्वेश्चन किसी टाइप से घुमा करके पूछा जा सकता है, तो दोनों पॉइंट आप याद रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में कौन एक कोशिकीय जीव है? ठीक है, तो देखिए जीव जो होते हैं वह या तो एक कोशिका से मिलकर के बना होता है या एक से ज़्यादा कोशिका से मिलकर के बना होता है। तो एक कोशिका से जो जीव बना होता है उसे एक कोशिकीय जीव कहते हैं। तो हम बात करें अमीबा का, पैरामीशियम का, जीवाणु का, तो तीनों जो होता है वह एक कोशिकीय जीव है। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। ठीक है, अमीबा की बात कर लें तो अमीबा क्या है, एक कोशिकीय जीव है और यह मृदु जल में पाया जाता है। और ये क्या होता है, इसके शरीर का स्ट्रक्चर क्या होता है, निश्चित नहीं होता है। ये पॉइंट याद रखिएगा, इसके शरीर का स्ट्रक्चर निश्चित नहीं होता है। पैरामीशियम की बात करें तो यह भी एक कोशिकीय मृदु जलीय जीव है, लेकिन इसका जो शरीर का स्ट्रक्चर होता है वह कैसा होता है, निश्चित होता है। ठीक है, निश्चित कहने का मतलब ये होता है कि अमीबा जो होता है वो अपने शरीर का स्ट्रक्चर किसी भी आकार में चेंज कर सकता है, लेकिन पैरामीशियम जो है वह चेंज नहीं कर सकता। जैसे हम लोगों का जैसे शरीर है, हम अपने शरीर को किसी भी दूसरे फॉर्मेट में चेंज नहीं कर सकते हैं, हम अपने शरीर का आकार दूसरे टाइप का नहीं बना सकते हैं, यानी कि हमारे शरीर का संरचना जो है वह फिक्स है, निश्चित है। लेकिन अमीबा में ऐसा नहीं होता है। लेकिन हमारे शरीर में एक सेल है जो क्या करता है, अपना जो स्ट्रक्चर है वो रेगुलर चेंज करता है। तो वो कौन सा है, WBC, जिसको हम लोग ल्यूकोसाइट कहते हैं। ये जो है हमारे शरीर में पाया जाने वाला एक ऐसा सेल है जो क्या करता है, अपना स्ट्रक्चर रेगुलर चेंज करता है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है, मानव शरीर की सबसे छोटी कोशिका कौन सी है? तो मैंने अभी जस्ट बताया था मानव शरीर की सबसे छोटी कोशिका आरबीसी, सबसे लंबी कोशिका कहेगा तो तंत्रिका कोशिका, ठीक है, और सबसे बड़ी कहेगा तो अंडाशय। ओके, तो ये सारे पॉइंट याद रखने हैं। नेक्स्ट है, सबसे बड़ी कोशिका किस जीव की होती है? तो मैंने अभी जस्ट कहा था कि सबसे बड़ी कोशिका जो होती है वह किसकी होती है? शुतुरमुर्ग के अंडे की जो कोशिका होती है वो ओवरऑल हमारे दुनिया में सबसे बड़ी कोशिका है। अगला प्रश्न है, विज्ञान की किस शाखा में कोशिका का अध्ययन किया जाता है? तो देखिए, कोशिका का जो अध्ययन होता है वो साइटोलॉजी में किया जाता है। किसमें? साइटोलॉजी। साइटोलॉजी को हिंदी में बोलते हैं कोशिका विज्ञान, और इन्हीं साइटोलॉजी की शाखा में हम लोग कोशिका का अध्ययन करते हैं। बात करें हिस्टोलॉजी का, तो हिस्टोलॉजी में हम लोग उत्तकों का अध्ययन करते हैं, यानी कि टिश्यूज़ का, ठीक है। ऑफियोलॉजी की बात करें तो ऑफियोलॉजी में हम लोग सांप का स्टडी करते हैं। किसका? सांप का स्टडी करते हैं। और टेक्सोनॉमी में हम लोग किसका स्टडी करते हैं? वर्गिकी का। किसका? वर्गिकी का। तो ये सारे पॉइंट याद रखिएगा, सारे एग्जाम में बहुत बार पूछे जाते हैं। ओके, क्वेश्चन कहा गया था कोशिका का अध्ययन, तो कोशिका का अध्ययन क्या हो जाएगा? साइटोलॉजी हो जाएगा। Option number B correct answer. Next है, केंद्रक का खोज किसने किया था? ठीक है, तो केंद्रक का खोज किया था किसने? रॉबर्ट ब्राउन ने किया था। कब किया था? तो 1831 ईस्वी में। तो इसमें दो क्वेश्चन आपसे बन के आएंगे। एक तो क्वेश्चन पूछा जाएगा कि केंद्रक का खोज रॉबर्ट ब्राउन ने कब किया, तो याद रखना है 1831 ईस्वी। और अगर पूछ ले कि केंद्रक का खोज 1831 में किसने किया, तो क्या याद रखना है? रॉबर्ट ब्राउन याद रखना है। ठीक है, रॉबर्ट हुक ने किसका खोज किया? निर्जीव कोशिका का। किसका? निर्जीव कोशिका का खोज किया था रॉबर्ट हुक ने। ओके, क्रिश्चियन डी डबल ने किसका खोज किया था? लाइसोसोम का। किसका? लाइसोसोम का खोज किया था। ओके, स्लाइडेन और स्वान ने क्या कहा? कोशिका सिद्धांत दिया। स्लाइडेन और स्वान ने क्या दिया था? थ्योरी, सेल थ्योरी दिया था। ओके, तो ये पॉइंट याद रखेंगे। अगला है, किस कोशिकांग में जीव द्रव्य को गलाने वाले एंजाइम उपस्थित होते हैं? तो आपका जो लाइसोसोम होता है इसमें जीव द्रव्य को गलाने की क्षमता पाई जाती है, यानी इसमें एक एंजाइम पाया जाता है जो क्या करता है, जीव द्रव्य को गलाने की क्षमता रखता है। होता क्या है, कभी कभार अगर किसी भी कोशिका में किसी भी प्रकार का व्यवधान उत्पन्न होता है, व्यवधान कहने का मतलब दिक्कत उत्पन्न होता है, तब इस लाइसोसोम में जो पाया जाता है एंजाइम, ठीक है, वह क्या करता है, स्रावित होता है और संपूर्ण कोशिका को क्या कर देता है, गला देता है। जब लाइसोसोम फटता है तो उससे एंजाइम सेक्रेट होता है और वह क्या करता है, जीव द्रव्य को गला देता है, यानी कि संपूर्ण कोशिका को गला देता है। और इसी वजह से लाइसोसोम को आत्महत्या की थैली भी कहा जाता है, सुसाइडल बैग या फिर एटम बम, सेल का एटम बम कहा जाता है। अगला प्रश्न है, किसे कोशिका का बिजली घर कहा जाता है? तो आपका जो माइटोकॉन्ड्रिया है इसे कोशिका का बिजली घर कहा जाता है। ठीक है, अब बात आती है इसे कोशिका का बिजली घर क्यों कहा जाता है। तो देखिए, आपसे यदि पूछा जाए कि भाई हम सांस क्यों लेते हैं, ठीक है, तो आप लोगों का सीधा सवाल, सीधा जवाब क्या आएगा? जीने के लिए हम लोगों को ज़िंदा रहना है, इसीलिए सांस की आवश्यकता होती है। चूँकि अगर हम बात करें सांस के माध्यम से हम लोग वायुमंडल से डिफरेंट टाइप के गैसों को लेते हैं, जिनमें आपका हमारे लिए सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट होता है ऑक्सीजन। ऑक्सीजन जो है वह हमारे लंग्स में आता है। कहाँ आता है? लंग्स में आता है। और लंग्स में क्या होता है, लंग्स के ऊपर जो ब्लड सेल का बहुत सारा जाल जैसा स्ट्रक्चर बना होता है और उसमें होता है हीमोग्लोबिन। ठीक है, हीमोग्लोबिन ऑक्सीजन से संयुक्त करके बनाता है ऑक्सी हीमोग्लोबिन, और ये शरीर के सभी सेल तक सर्कुलेट होकर के जाता है कहाँ? माइटोकॉन्ड्रिया में। ठीक है, कहाँ जाता है? माइटोकॉन्ड्रिया में। और जब हम लोग भोजन ग्रहण करते हैं तो भोजन के पाचन के बाद जब उसका स्वांगीकरण होता है, अवशोषण होता है छोटी आंत के इलियम के विलाई के द्वारा, तो वह ब्लड के साथ सर्कुलेट करके आता है माइटोकॉन्ड्रिया तक। ठीक है, और उधर से क्या आया? फूड पार्टिकल्स आया माइटोकॉन्ड्रिया तक, और इधर रिस्पायरेटरी गैस गया यानी ऑक्सीजन गया माइटोकॉन्ड्रिया तक। तब वहाँ क्या होगा? भोजन जो भी आया माइटोकॉन्ड्रिया तक, यानी भोजन का ऑक्सीजन के साथ क्या होगा? रिएक्शन होगा, यानी कि ऑक्सीडेशन की प्रक्रिया होगी, जिसको हम हिंदी में क्या बोलते हैं? ऑक्सीकरण बोलते हैं। तो ऑक्सीडेशन की प्रक्रिया होगी और ऑक्सीडेशन की प्रक्रिया होने के बाद क्या होगा? एनर्जी रिलीज होगा। ठीक है, और ये एनर्जी एटीपी के फॉर्म में होता है। किस फॉर्म में? एटीपी के फॉर्म में होता है। तो एटीपी का है, एटीपी क्या है? तो एटीपी जो होता है वह एक प्रकार का पोटली है जो क्या करता है? एनर्जी को स्टोर करने का काम करता है। और यही एटीपी शरीर के सभी भागों में सर्कुलेट होता है और जहाँ पर एनर्जी की ज़रूरत होती है वहाँ पर ये एटीपी क्या करता है? एनर्जी को प्रोड्यूस करने का काम करता है, प्रोड्यूस मतलब एनर्जी को देता है। ठीक है, अगला क्वेश्चन है, किसके नहीं होने से प्रोटीन संश्लेषण की क्रिया अवरुद्ध हो जाएगी? तो देखिए, कोशिका में अगर राइबोसोम ना हो तो क्या होगा? प्रोटीन संश्लेषण की प्रक्रिया जो होती है वह अवरुद्ध हो जाती है। ठीक है, क्योंकि राइबोसोम की वजह से क्या होता है, कोशिका में प्रोटीन संश्लेषण की प्रक्रिया कंप्लीट होती है। ठीक है, इसीलिए राइबोसोम को क्या कहा जाता है? प्रोटीन की फैक्ट्री कहा जाता है। क्या कहा जाता है? प्रोटीन की फैक्ट्री। अगला प्रश्न है, कोशिका का एटम बम किसे कहा जाता है? तो मैंने बताया था लाइसोसोम जो होता है उसे कोशिका का एटम बम कहा जाता है, क्योंकि इसमें ऐसा एंजाइम पाया जाता है जो जीव द्रव्य को घुलाने की क्षमता रखता है। ठीक है, तो याद रखिएगा, कोशिका का एटम बम कहे या आत्महत्या की थैली कहे या सुसाइडल बैग कहे, टोटल आंसर क्या हो जाएगा? लाइसोसोम। अगला प्रश्न है, प्रोटीन की फैक्ट्री किसे कहा जाता है? तो देखिए, मैंने बताया था प्रोटीन के संश्लेषण के लिए राइबोसोम का होना अनिवार्य है। अगर कोशिका में राइबोसोम की अनुपस्थिति है तो फिर प्रोटीन का संश्लेषण नहीं हो पाएगा। ठीक है, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन सी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा।
अगला प्रश्न है, राइबोसोम के कण किसके ऊपर पाए जाते हैं? ठीक है, तो देखिए मैंने बताया था जो राइबोसोम के कण होते हैं वह इंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम के ऊपर पाया जाता है, यानी कि ER के ऊपर पाया जाता है। ठीक है, ER जो है कोशिका के अंतर्गत अत्यंत शाखित झिल्लीदार रचना होती है, जो दो प्रकार का होता है। एक होता है SER यानी कि स्मूथ इंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम, और एक होता है RER यानी कि रफ इंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम। तो जो स्मूथ इंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम होता है इस पर आपका राइबोसोम के कण नहीं पाए जाते हैं, और इसी वजह से क्या होता है कि यह चिकना होता है और इसे कहा जाता है चिकनी अंतःप्रद्रव्ययी जालिका। लेकिन RER जो होता है इसी के ऊपर आपका पाया जाता है राइबोसोम के कण, और चूँकि इसके ऊपर राइबोसोम के कण पाए जाते हैं जिसके कारण यह खुरदरी हो जाता है, इसीलिए इसे खुरदरी अंतःप्रद्रव्ययी जालिका कहते हैं। अगला प्रश्न है, कोशिका सिद्धांत किसने दिया था? तो स्लाइडेन और स्वान ने दिया था कोशिका सिद्धांत। कोशिका सिद्धांत क्या है? हमारे शरीर में जितनी भी कोशिकाओं का निर्माण होता है वह पहले से मौजूद कोशिकाओं के द्वारा ही होता है। इसी को इन्होंने कहा था कोशिका सिद्धांत, यानी कोशिका का फॉर्मेशन पहले से मौजूद कोशिकाओं से ही होता है। तो सिद्धांत किसने दिया था? स्लाइडेन और स्वान ने दिया था। नेक्स्ट है, मानव शरीर की सबसे बड़ी कोशिका कौन है? तो देखिए यहाँ पर बड़ी की बात आ रही है, तो सबसे बड़ी कोशिका कौन सी है? अंडाशय की कोशिका। अब यहाँ पर कंफ्यूज करने वाली बात आती है, एक तो बड़ी दे करके और एक लंबी दे करके कंफ्यूज किया जाता है, तो दोनों सिचुएशन में आंसर चेंज हो जाएगा। जब बड़ी कोशिका की बात करेगा तो अंडाशय टिक करेंगे, और लंबी कोशिका की बात करेगा तो तंत्रिका कोशिका टिक करेंगे। ओके, तो मानव शरीर की सबसे लंबी कोशिका कौन सी? तंत्रिका कोशिका। और सबसे बड़ी कोशिका कौन सी? अंडाशय की कोशिका। ठीक है, और सबसे छोटी की बात करेगा तो RBC की बात करेंगे। ठीक है, और ओवरऑल सबसे बड़ा तो शुतुरमुर्ग के अंडे की कोशिका, और ओवरऑल सबसे छोटा तो माइकोप्लाज्मा। अगला प्रश्न है, इलेक्ट्रॉन सूक्ष्मदर्शी का आविष्कार किसने किया था? तो देखिए एक आता है सूक्ष्मदर्शी, लिखा मिलेगा आपको सिर्फ और सिर्फ सूक्ष्मदर्शी। तो सूक्ष्मदर्शी की जब बात करेगा तो उसका आविष्कार किया था जेड जॉनसन ने। किसने किया था? जेड जॉनसन ने उसका आविष्कार किया था। लेकिन जब उसी में इलेक्ट्रॉन सूक्ष्मदर्शी की बात करेगा तब हो जाएगा एमनॉल और ईरस्का, यानी इलेक्ट्रॉन सूक्ष्मदर्शी का आविष्कार एमनॉल और ईरस्का ने, और जब डायरेक्ट सिर्फ और सिर्फ सूक्ष्मदर्शी रहेगा तो जेड जॉनसन टिक आउट करेंगे। देखिए वही प्रश्न है अगला, सूक्ष्मदर्शी का आविष्कार किसने किया? तो इसमें हम लोग एमनॉल और ईरस्का टिक आउट नहीं करेंगे, क्योंकि एमनॉल और ईरस्का जो है वह किसका है?
इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप के आविष्कारक हैं। लेकिन सूक्ष्मदर्शी का आविष्कार किसने किया था? जेड जॉनसन ने किया था। अगला प्रश्न है, जंतु कोशिका के बाहरी आवरण को क्या कहते हैं? तो याद रखिएगा, जंतु कोशिका के बाहरी आवरण को बोलते हैं कोशिका झिल्ली यानी कि सेल मेम्ब्रेन। ठीक है, और वहीं अगर प्लांट की बात करेगा, प्लांट सेल के एक्सटर्नल पार्ट की बात करेगा तो हो जाएगा कोशिका भित्ति, सेल वॉल। ठीक है, तो याद रखेंगे, जब जंतु कोशिका कहा तो कोशिका झिल्ली आंसर करेंगे और जब पादप कोशिका कहा तो कोशिका भित्ति आंसर करेंगे। अगला है, पादप कोशिका के बाहरी आवरण को क्या कहते हैं? तो मैंने अब जस्ट बताया क्या कहते हैं, कोशिका भित्ति यानी कि सेल वॉल। अगला है, कोशिका भित्ति किसकी बनी होती है? तो मैंने ये क्वेश्चन न जाने कितने बार आप लोगों को कराया होगा। कोशिका भित्ति जो है यह सेलुलोज की बनी होती है और ये एग्जाम में बहुत बार पूछा भी गया है, तो याद रखेंगे सेलुलोज का बना होता है। सेलुलोज क्या है? तो एक प्रकार का पॉलीमर है। क्या है? पॉलीमर है एक प्रकार का सेलुलोज। नेक्स्ट है, जीवन की आधारभूत इकाई क्या है? तो इसका आंसर आप लोग हमें कमेंट बॉक्स में दीजिएगा, क्योंकि मैंने जब ये वीडियो स्टार्ट किया तो उसी समय इसके बारे में बताया था। तो जीवन की आधारभूत इकाई क्या है, इसका आप लोग कमेंट बॉक्स में आंसर दीजिएगा। अगला प्रश्न है, कोशिका किसकी बनी होती है? देखिए, अभी तक हम लोगों ने क्या पढ़ा कि किसी भी जीव का जो फॉर्मेशन होता है, किसी भी जीव का जब फॉर्मेशन होता है तो वो कोशिका से होता है। लेकिन अगर आपसे पूछ ले कि कोशिका का फॉर्मेशन किससे होता है, तब क्या आप जवाब दीजिएगा? तो याद रखिएगा, कोशिका का जो फॉर्मेशन होता है वह किसके माध्यम से होता है? जीव द्रव्य के माध्यम से होता है, यानी प्रोटोप्लाज्म। नेक्स्ट है, कोशिका का यातायात प्रबंधक किसे कहा जाता है? तो देखिए, यातायात प्रबंधक कहने का मतलब होता है सब्सटेंस को एक जगह से दूसरे जगह तक ले जाने वाला। तो अगर हम सेल की बात करें तो सेल में गोल्जी काय जो है यह यातायात प्रबंधक का काम करता है, इसीलिए इसे यातायात प्रबंधक कहा जाता है। इम्पोर्टेंट है, याद रखिएगा। अगला प्रश्न है, कोशिका में ऊर्जा किस रूप में संचित रहता है? तो देखिए, कोशिका में जो ऊर्जा होता है वह एटीपी के रूप में संचित रहता है, यानी एटीपी की अगर हम पूरे नाम की बात करें तो एडिनोसाइन ट्राइफॉस्फेट होता है। क्या होता है? एडिनोसाइन ट्राइफॉस्फेट, ठीक है। और देखिए, कोशिका में क्या होता है, जब ग्लूकोज जाता है तो वहाँ पर ऑक्सीजन की उपस्थिति की वजह से क्या होता है, ऑक्सीडेशन की प्रक्रिया होती है, और ऑक्सीडेशन की प्रक्रिया के बाद प्राप्त होता है एटीपी, और यही एटीपी जो है वह हमारे शरीर में ऊर्जा के रूप में संचित रहता है, और जहाँ जहाँ पर एनर्जी की ज़रूरत होती है यह ऊर्जा क्या करता है, एटीपी जाता है और एनर्जी देने का काम करता है। इसीलिए एटीपी को ऊर्जा का सार्वजनिक वाहक भी कहा जाता है। अगला है, सबसे छोटी कोशिका कौन है? तो मैंने बताया था सबसे छोटी कोशिका माइकोप्लाज्मा, और जब सबसे बड़े की बात करेगा तो शुतुरमुर्ग के अंडे की कोशिका। ये ओवरऑल बात की जा रही है, यानी कि दुनिया में सबसे बड़ी कोशिका शुतुरमुर्ग के अंडे की कोशिका और सबसे छोटी कोशिका माइकोप्लाज्मा।
अगला प्रश्न है, कोशिका के अंदर पाए जाने वाले अर्ध तरल द्रव को क्या कहा जाता है? तो देखिए, कोशिका के अंदर जो अर्ध तरल द्रव पाया जाता है उसे कहा जाता है जीव द्रव्य। ठीक है, कंडीशन याद रखिएगा। देखिए, मान लीजिए कि यह आपका कोशिका है, क्या है? ये आपका कोशिका है। उसके बाद ये आपका क्या है? केंद्रक है। तो कोशिका और यानी ये जो आपका है कोशिका झिल्ली और केंद्रक के बीच में जो लिक्विड पाया जाता है इसको हम लोग बोलते हैं कोशिका द्रव्य। लेकिन केंद्रक के अंदर भी द्रव पाया जाता है, तो केंद्रक के अंदर पाए जाने वाले द्रव को केंद्रक द्रव्य कहते हैं। लेकिन इस कोशिका के अंदर चाहे वह इसके बीच में रहे या फिर केंद्रक के अंदर रहे, सारे लिक्विड को सम्मिलित रूप से क्या बोलते हैं? जीव द्रव्य कहते हैं। ठीक है, लेकिन जब बात करेगा कि कोशिका झिल्ली और केंद्रक के बीच के द्रव को क्या बोलते हैं, तब कोशिका द्रव्य हम कहेंगे। अगला है, केंद्रक के अंदर पाए जाने वाले अर्ध तरल द्रव को क्या कहा जाता है? तो मैंने अभी जस्ट बताया था, केंद्रक के अंदर जो पाया जाएगा उसे कहेंगे केंद्रक द्रव्य, और कोशिका झिल्ली और केंद्रक के बीच कहेगा तो कोशिका द्रव्य, और यदि कहता है कोशिका के अंदर तो जीव द्रव्य। ठीक है, अगला है, भोजन का पूर्ण ऑक्सीकरण कोशिका के किस भाग में होता है? तो भोजन का जो होता है पूर्ण ऑक्सीकरण होता है माइटोकॉन्ड्रिया में। ठीक है, और माइटोकॉन्ड्रिया में ऑक्सीजन की उपस्थिति में होता है ऑक्सीडेशन। क्या होता है? ऑक्सीडेशन, और ऑक्सीडेशन के वजह से रिलीज होता है एनर्जी। ठीक है, और यही एनर्जी एटीपी के फॉर्मेट में होता है, जो मैंने अभी जस्ट पिछले प्रश्न में बताया था, एटीपी के फॉर्मेट में होता है। चूँकि माइटोकॉन्ड्रिया में ही भोजन का पूर्ण ऑक्सीकरण होता है और इससे रिलीज होती है एनर्जी, इसीलिए माइटोकॉन्ड्रिया को एनर्जी हाउस कहा जाता है। लवक कितने प्रकार के होते हैं? तो देखिए, लवक की बात करें तो लवक पादप में पाया जाने वाला एक प्रकार का सेल ऑर्गन है। ठीक है, और अगर हम बात करें यह कितने प्रकार का होता है तो यह 3 प्रकार के होते हैं। ठीक है, 3 प्रकार के कौन कौन से? तो देखिए, एक तो आपका हो जाएगा हरित लवक, ठीक है, एक हो जाएगा आपका वर्णी लवक, और एक हो जाएगा अवर्णी लवक। ओके, अगर हम हरित लवक की बात करें तो हरित लवक प्रकाश संश्लेषण की प्रक्रिया में मदद करता है और इसी के वजह से पौधे की पत्तियों का कलर भी हरा होता है। वर्णी लवक की बात करें तो यह फूल एवं फलों में रंग प्रदान करने का काम करता है। डिफरेंट कलर के जो हम लोग कलर देखते हैं फूल और फलों में, वह वर्णी लवक के कारण ही होता है। ठीक है, यानी क्रोमोप्लास्ट के वजह से।
और अवर्णी लवक की बात करें तो अवर्णी लवक भविष्य के लिए भोजन को संचित रखता है और यह पौधे के उस भाग में पाया जाता है जहाँ पर सूर्य का प्रकाश नहीं पहुँचता है। इंग्लिश में इसका हरित लवक का नाम हो जाएगा क्लोरोप्लास्ट, वर्णी लवक का हो जाएगा क्रोमोप्लास्ट और अवर्णी लवक का हो जाएगा ल्यूकोप्लास्ट। तो याद रखिएगा। मैंने यहाँ पर सबके बारे में लिख रखा है। हरित लवक जो है यह प्रकाश संश्लेषण की क्रिया में मदद करता है और इसी के कारण पत्तियों का रंग हरा होता है। ठीक है, वही चीज़ जो मैंने भी बताया। वर्णी लवक की बात करें तो यह मुख्यतः पौधे के उस भाग में पाया जाता है अवर्णी लवक जहाँ सूर्य का प्रकाश नहीं जा पाता है, जैसे कि जड़। ठीक है, और यह रंगहीन होता है और भोजन को संग्रह करने का कार्य करता है। अगर हम वर्णी लवक की बात करें तो इसमें कैरोटीन नामक पदार्थ पाया जाता है, जिसके कारण क्या होता है, ये पीले, नारंगी या लाल रंग के होते हैं और यह मुख्यतः फूल और फलों में रंग प्रदान करने का काम करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हरित लवक सौर ऊर्जा को ग्रहण कर किस में बदल देता है? तो देखिए, सोलर एनर्जी ज़रूरत होती है प्लांट के लिए। ठीक है, क्यों ज़रूरत होती है? तो फोटोसिंथेसिस की प्रक्रिया के लिए। अब फोटोसिंथेसिस की प्रक्रिया में क्या होता है कि सौर ऊर्जा किस ऊर्जा में कन्वर्ट होता है? रासायनिक ऊर्जा में। और बनाता क्या है? ग्लूकोज बनाता है, जो पौधे के लिए इम्पोर्टेंट होता है। तो क्या हो जाएगा आंसर? रासायनिक ऊर्जा। प्रश्न है, निम्न में कौन प्रोटीन संश्लेषण के लिए उत्तरदायी है? तो मैंने इसी वीडियो में इसके बारे में बताया है, प्रोटीन संश्लेषण के लिए कौन उत्तरदायी है। तो इसका भी आंसर आप हमें कमेंट बॉक्स में दीजिएगा। ओके, देखते हैं कितने बच्चे इसका आंसर कमेंट बॉक्स में देते हैं। मैं उसका नाम एकदम स्लाइड पर अगले वीडियो में प्रकाशित जरूर करूंगा। मूली में कौन सा लवक पाया जाता है? तो देखिए, मैंने अभी जस्ट बताया था, मूली आप कहाँ देखते हैं? मिट्टी के अंदर से निकलता है। जब हम लोग बोते हैं तो मिट्टी के अंदर से निकलता है और मूली एक प्रकार का जड़ है। ठीक है, तो जड़ में कौन सा लवक पाया जाता है? तो जड़ में पाया जाता है अवर्णी लवक। ठीक है, तो मूली में कौन सा लवक? अवर्णी लवक पाया जाएगा। अगला प्रश्न देखते हैं, कोशिका के मध्य में गोल गाढ़ा संरचना को क्या कहा जाता है? केंद्रक कहा जाता है, यानी कि न्यूक्लियस कहा जाता है। गुणसूत्र का निर्माण किससे होता है? इससे पहले हम लोग जान लें कि गुणसूत्र है क्या। ठीक है, तो देखिए गुणसूत्र क्या है। हमारे शरीर में हमारा जितना भी कैरेक्टर है जो हमारे पेरेंट्स से आए हैं वह किसके माध्यम से आया है? तो गुणसूत्र के माध्यम से आया है। यानी गुणसूत्र क्या है? एक आनुवंशिक पदार्थ है जो क्या करता है, पेरेंटल कैरेक्टर को उनके डॉटर सेल में ट्रांसफ़र करने का काम करता है।
गुणसूत्र में आपका पाया जाता है डीएनए, यानी कि डीऑक्सीराइबोन्यूक्लिक एसिड। डीएनए क्या है? तो डीएनए एक प्रकार का क्या है, नाइट्रोजनी पदार्थ है और यह बना होता है किसके, जीन से बना होता है। यानी कह लें कि डीएनए के क्रियात्मक खंड को जीन कहा जाता है और यही सबसे छोटी इकाई है जो क्या करता है, कैरेक्टर को ट्रांसफ़र कराने का काम करता है। कौन? जीन। ठीक है। बात कह रहा है कि गुणसूत्र का निर्माण किससे होता है? तो गुणसूत्र का जो निर्माण होता है वह क्रोमेटिन जालिका से होता है। कोशिका में महीन धागे के जैसे दो कुंडलित संरचना एक दूसरे के ऊपर ओवरलैप होते हैं और यही विभाजित होकर के क्या बनाता है, गुणसूत्र का निर्माण करता है और उसे क्या कहते हैं हम लोग, क्रोमेटिन जालिका। नेक्स्ट है, पैतृक लक्षणों को एक पीढ़ी से दूसरे पीढ़ी तक ले जाता है कौन? तो मैंने जस्ट बताया था, पैतृक लक्षणों को एक पीढ़ी से दूसरे पीढ़ी तक ले जाता है गुणसूत्र ले जाता है। अब कंफ्यूज नहीं होइएगा कि जीन ले जाता है, जीन जो है वह गुणसूत्र का इकाई है। ठीक है, तो गुणसूत्र क्या कर जाता है, ले जाने का काम करता है, लेकिन मेन कैरेक्टर को बांधने का काम भी आपका कौन करता है, जीन करता है। ठीक है, लेकिन एक पीढ़ी से दूसरे पीढ़ी तक किसके माध्यम से जाता है, गुणसूत्र के माध्यम से, यानी कि क्रोमोसोम के माध्यम से जाता है। ठीक है, अब आपसे एक और क्वेश्चन है, आप हमें कमेंट में इसका आंसर बताइएगा। ठीक है, कि ह्यूमन सेल में कितने क्रोमोसोम होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में कौन न्यूक्लिक अम्ल है? ठीक है, तो न्यूक्लिक अम्ल आपका कौन सा है, डीएनए हो जाएगा। अगर आरएनए रहता तो आरएनए भी क्या है, एक प्रकार का न्यूक्लिक अम्ल है। चूँकि हम डीएनए की बात करें तो पूरा नाम क्या होता है, डीऑक्सीराइबोन्यूक्लिक अम्ल या एसिड। तो न्यूक्लिक एसिड आ रही है ना, तो याद रखिएगा दोनों में न्यूक्लिक एसिड आता है, डीएनए में भी और आरएनए में भी, तो दोनों क्या है, एक प्रकार का न्यूक्लिक एसिड है। देखिए मैंने यहाँ पर बता भी दिया है, डीएनए का पूरा नाम डीऑक्सीराइबोन्यूक्लिक एसिड, आरएनए का राइबोन्यूक्लिक एसिड, और दोनों ही क्या है, न्यूक्लिक एसिड का उदाहरण है। ठीक है, डीएनए क्या है, तो डीएनए से पैतृक लक्षण का पता चलता है, लेकिन अगर आरएनए की बात करें तो यह प्रोटीन संश्लेषण में मदद करता है। ठीक है, लेकिन आप जब +2 में जाओगे, ठीक है, तो उसमें आपको आरएनए के बारे में डिटेल में पढ़नी है, जिसमें आप लोगों को एमआरएनए, टीआरएनए यानी मैसेंजर, ट्रांसफर आरएनए, इन सभी के बारे में पढ़ना होता है। अगला है, मानव शरीर में गुणसूत्रों की संख्या कितनी होती है? तो देखिए मैंने अभी पूछा था आपसे क्वेश्चन, वही प्रश्न आ गया। तो मानव शरीर में गुणसूत्रों की संख्या पूछी गई है, तो संख्या क्या हो जाएगी, 46। अगर जोड़े में पूछता तो जोड़े में कितने हो जाता, जोड़े में हो जाता 23, जिसमें 22 जोड़े एक ही तरह के होते हैं और 23वां जोड़ा होता है वो डिफरेंट टाइप्स के होते हैं, या तो वो XY होंगे या तो वो 22 प्लस XX होंगे। ठीक है, तो कुल गुणसूत्र की संख्या 46, जोड़े में 23, जिसमें 22 जोड़े एक ही तरह के होते हैं और 23वां जोड़ा डिफरेंट होता है, या तो वह XY होगा या तो वह XX होगा। यदि XX है तो वो हो जाएगा फीमेल का और यदि XY है तो वो हो जाएगा मेल का। यहाँ पर मैंने बताया है कुछ ऐसे जीव जिसमें गुणसूत्र की संख्या, जैसे मानव में 46, मकई में 20, आलू में 24 और टमाटर में भी 24। तो याद रखिएगा, ठीक है, पूछे जाते हैं एग्जामिनेशन में। मानव नर का गुणसूत्रीय संगठन क्या होता है? तो देखिए, नर की जब भी बात करेगा तो नर हो जाता है विषम युग्मकी। ठीक है, यानी उसका गुणसूत्रीय संगठन क्या हो जाएगा, X और Y होता है। ठीक है, क्या होता है, X और Y। Total कितने, 44 प्लस X और Y, 44 और 2 46, कंप्लीट हो गए। फीमेल की बात करता तो 44 प्लस XX। ठीक है, तो आप देख सकते हैं कि यहाँ जो मेल का है वो डिफरेंट है, और चूंकि डिफरेंट है इसी वजह से क्या होता है कि आने वाली जो संतति है मेल या फीमेल होगा, इसका भी निर्धारण कौन करता है, तो पिता पक्ष के गुणसूत्र के माध्यम से ही होता है। प्रश्न है, अपराधी जांच के लिए किस प्रक्रिया को अपनाया जाता है? ठीक है, तो देखिए प्रत्येक जीव का अपना एक अलग DNA होता है। ठीक है, और होता क्या है, जब भी कोई आपराधिक घटना होती है तो उसकी जांच के लिए DNA fingerprinting का प्रयोग किया जाता है। अगला प्रश्न है, जेनेटिक्स का जनक किसे माना जाता है, यानी कि आनुवंशिकता का जनक किसे माना जाता है, तो माना जाता है ग्रेगर जॉन मेंडल को। इन्होंने ही क्या किया था, सबसे पहले आनुवंशिकता के बारे में बताया था। सबसे पहले इन्होंने ही मटर के पौधे पर इसका प्रयोग किया था, इसीलिए इन्हें आनुवंशिकता का जनक माना जाता है। DNA का द्विकुंडलित संरचना मॉडल यानी कि डबल हेलिक्स मॉडल किसने दिया था? तो देखिए ये जो है डबल हेलिक्स मॉडल ये दिया था आपका वाटसन और क्रिक दोनों ने दिया था। ठीक है, तो इसका आंसर ए बी दोनों हो जाएगा। ठीक है, यहाँ पर मेंडल को हटा करके बोथ कर लीजिए तो इसका करेक्ट आंसर डी कर सकते हैं। ठीक है, यानी कि वाटसन और क्रिक दोनों क्या है, डबल हेलिक्स मॉडल दिया था दोनों ने DNA का। DNA में कितने क्षार उपस्थित होते हैं? तो देखिए DNA और RNA दोनों में चार प्रकार के क्षार उपस्थित होते हैं। ठीक है, कौन कौन से? तो DNA में पाया जाता है एडिनिन, गुआनिन, साइटोसिन और थाइमिन। ठीक है, लेकिन जब RNA की बात करेगा तो उसमें क्या हो जाएगा, एडिनिन, गुआनिन, साइटोसिन और यूरासिल। ठीक है, याद रखिएगा। तो चार प्रकार के क्षार पाए गए आपके किसमें? डीएनए में भी और आरएनए में भी। अगला प्रश्न है, निम्न में कौन क्षार डीएनए में नहीं पाया जाता है? तो मैंने अभी तुरंत बताया कि यूरासिल जो है वह आरएनए में पाया जाता है, डीएनए में नहीं पाया जाता है। बाकी एडिनिन, थायमिन, साइटोसिन और एक कौन सा? गुआनिन, ये जो है आपका किस में पाया जाता है? डीएनए में। देखिए मैंने यहाँ पर बता दिया, डीएनए में एडिनिन, थायमिन और साइटोसिन गुआनिन के साथ जुड़ा होता है। देखिए एडिनिन जो होता है वह किसके साथ? थायमिन के साथ जुड़ा होता है। साइटोसिन किसके साथ? गुआनिन के साथ जुड़ा होता है, यानी ATCG। RNA की बात करें तो एडिनिन जो होता है वह यूरासिल के जुड़ा होता है, ठीक है, और साइटोसिन जो होता है वह किसके साथ? गुआनिन के साथ जुड़ा होता है, यानी AUCG। तो मैंने अभी बताया था डीएनए में एडेनिन, थायमिन, साइटोसिन और गुआनिन, ठीक है, और आरएनए में क्या मिलेगा आपको? एडेनिन, यूरासिल, साइटोसिन, गुआनिन, ठीक है, यानी कि थायमिन के जगह पर क्या आ जाता है? यूरासिल आ जाता है आरएनए में, ठीक है। तो कभी बॉन्ड बनाने के लिए भी पूछ देता है तो याद रखिएगा, ठीक है। क्या याद रखना है कि आपका एडेनिन जो है वह थायमिन के साथ बॉन्ड बनाता है, साइटोसिन गुआनिन के साथ बॉन्ड बनाता है, दोनों में साइटोसिन गुआनिन के साथ। लेकिन आरएनए में एडेनिन जो है वह यूरासिल के साथ बॉन्ड बनाता है क्योंकि थायमिन इसमें नहीं पाया जाता है। अगला प्रश्न है, निम्न में कौन आरएनए का नाइट्रोजनी क्षार है? तो मैंने बताया था आरएनए में चार प्रकार के नाइट्रोजनी क्षार कौन कौन से? एडेनिन, थायमिन, साइटोसिन और गुआनिन। तो देखिए इसमें एक चीज़ मिसिंग है। क्या मिसिंग है? आपका जो होता है यूरासिल होता है किसके जगह पर? थायमिन के जगह पर, ठीक है। तो इसको करेक्ट कर लीजिएगा। अगला प्रश्न है, निम्न में कौन डीएनए नाइट्रोजनी क्षार है? ठीक है, तो इसमें भी मिसिंग है। देखिए यहाँ पर क्वेश्चन उल्टा हो गया, वहाँ पर डीएनए होना चाहिए था, यहाँ पर आरएनए। मैंने भी कंसेप्ट क्लियर करा दिया है, आप लोग समझ ही चुके होंगे डीएनए में क्या एडेनिन पाया जाता है, थायमिन होता है, साइटोसिन होता है, लेकिन यूरासिल नहीं होता। यूरासिल आपका आरएनए में होता है, ठीक है। अगला है, गुणसूत्र किसका बना होता है? तो देखिए गुणसूत्र बनता है क्रोमेटिन जालिका से, ठीक है, लेकिन यहाँ पर वो नहीं दिया है, यहाँ पर दिया है डीएनए और हिस्टोन प्रोटीन। तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, गुणसूत्र जो बना होता है डीएनए और हिस्टोन प्रोटीन का बना होता है। जीवाणु में कितने गुणसूत्र होते हैं? तो याद रखिएगा जीवाणु में कितने? एक गुणसूत्र होते हैं। जीवाणु का खोज किसने किया था बताइए? जीवाणु का खोज किया था किसने? ल्यूवेनहॉक ने किया था, ठीक है। विषाणु का खोज किसने किया था? तो इवानोवस्की ने किया था, याद रखिएगा। अगला प्रश्न है, यहाँ पर जीवाणु नहीं विषाणु कर लीजिए। तो मैंने जस्ट बताया विषाणु का खोज किसने किया? इवानोवस्की ने।
अगला है, जिस कोशिका में अल्प विकसित कोशिकांग हो उसे क्या कहा जाता है? ठीक है, तो देखिए अल्प विकसित कोशिकांग कहने का मतलब होता है कि इनमें जो कोशिकांग होंगे वह विकसित नहीं होंगे। ठीक है, तो उन्हें कहा जाता है प्रोकैरियोटिक कोशिका। और यदि पूर्ण रूप से विकसित है सेल ऑर्गन्स तब उन्हें यूकैरियोटिक कहेंगे। ठीक है, अब देखिए मान लीजिए हम पर किसी का रॉन्ग कॉल आया, ठीक है, तो हम लोग फ़ोन पर पता नहीं कर पाते हैं कि वह कौन है, लेकिन जैसे ही सामने वही व्यक्ति आता है और अगर हम उस व्यक्ति को पहचानते रहते हैं तो बोलते हैं अबे तू, यानी कि यू। तो वास्तविक जब हमारे सामने आया तो हमने कहा अबे तू है, यानी कि ओए यू, तो यू से याद रखेंगे यूकैरियोटिक। ठीक है, और अगर वास्तविक ना हो तो प्रोकैरियोटिक। अगला और आज के क्लास का अंतिम प्रश्न, जिस कोशिका में विकसित कोशिकांग हो उसे क्या कहा जाता है? तो कहा जाता है यूकैरियोटिक। ठीक है, वीडियो कैसा लगा हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। ठीक है, और इसे अपने जितने फ्रेंड सर्किल है उसमें शेयर ज़रूर कीजिएगा ताकि हमें मोटिवेशन मिल पाए और मैं आप लोगों के लिए आगे भी वीडियो लाता रहूं। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।